जहां एक तरफ पूरी दुनिया करोना वैश्विक महामारी के दंश से जूज रही है और अब आपसी मतभेद भूलकर एक दूसरे की मदद के लिए आगे बढ़ कर आ रही है वहीं कुछ ऐसे भी लोग है जो इस आपदा के समय में भी अपनी उधंगणा से बाज नहीं आ रह लखने के निर्देश भी दिये गए हैं बावजुदिस के आज उत्रपरदेश के रामपूर के अजीम नगर थाना शेतर के रतिल पूरा शुमाली गाउं में घर के पीछे बने प्लाट में इकठा कुछ लोगों के भैटने को लेकर एक पक्ष ने आपत्ती जताई जिसके दोनों पक्ष लड़ाई को आमदा हो गई दोनों पक्ष में जमकर पत्थरबाजी उजान से मारने की नियत से फाइरिंग भी हुई इस पूरी घटना का वीडियो अब शेतर में वाइरल हो रहा है आपको बता दे कि यहां पर दो पक्ष हैं एक पक्ष अमीर एहमत का है अब दोनों पक्षों से 15 लोग हिरासत में हैं वहीं दो लोग जो घायल हैं उन्हें जीला अस्पताल रामपूर में मेडिकल में भेज दिया गया है रामपूर से समधाता रवी सायनी की रिपॉर्ट यहां पर दो पक्ष हैं एक पक्ष अमीर एहमत का और दूसा पक्ष है इन में पहले से ही अपनी परधानी और विविन मामदू को लेकर रंजीश चली हुई है जिन में से दोनों लोग जनवर इससे पचास पकार हैं यह बांट डाउन है और इनके मुचल के भरे हुई हैं लेकिन इनके उसी इतना करम को लेके आज इनने अपस में जब्डा किया जिसके सम्मध में मुकदमा लिखा गया है और जिस असला से इनने फारिंग की है असला भी बरामद हो चुके हैं और जो अपराद में लिवक के लोग उसमें 14 लोग की अरश्टीन हो चुकि है सबी के किलाब कर लगकर के कठोर कर लेकर इनको जेल बिजा जा रहा है और के साथ पठोर कारवाई कितने लोग हीरासत में अभी हमारे पास 14 लोग राशत में दोनों पक्सों के जिनके दुआरा अपराद करिद किया गया उन्हें तो जेल कितने हैं ऐसे जाल दो लोग हाल है इनको मेडिकल अपचार के भी देगे जाएं पाइरिंग वैली वीडियो भ अगर उस संबन में मुकदमा लिखा जा चोगा और कारवाई चलिए पुरी तरह से महाई सतीन ही अप्रम में ठीक से ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बेल आइकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद कि अबाइब करें लाइब जाएब लाइब प्रॉपट वेडियर चैनल को फिलिक कार्वाई चैनल को फिलिए बाइब।